ये दो मासूम बच्चे आपको दिख रहे होंगे। जी हाँ, एक दूध पीता बच्चा, दूसरा भी दूध पीता बच्चा, जिसको पता ही नहीं कि इसकी माँ को इसका बेरहम बाप जहर खिलाकर मार दिया। जी 20 दिसंबर की रात की घटना है। ये समस्तीपुर जिला के अंतर्गत Sonma गांव है। जी हाँ, सिंघिया थाना के अंतर्गत आता है। जहां तक बेटियों की बात आती है तो दहेज प्रथा में बेटी बलि चढ़ जाती है। जी हाँ, बेरहम बाप, इनका बाप, छोटी छोटी बच्ची है, इनका बाप जहर खिला कर इनकी इनकी माँ को मार दिया। जी हाँ, आप लोगों से ये मदद मांगने आई है। मदद सिर्फ इतना मांगने आई है कि इनकी आप मदद करें, क्योंकि अभी तक इनके पास पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आया है। जहां तक डीएमसीएच की बात होती है तो डीएमसीएच में पैसे पर रिपोर्ट बन जाता है। आज बीसवां दिन है, अभी तक रिपोर्ट इनके पास पहुंचा नहीं है। इनसे बात करेंगे, कब आपकी बेटी को?
बीस तारीख को बीस दिसंबर को रात में मार दिया गया है। उस दिन से बीस तारीख के सुबह में हमारा भतीजा प्रेमचंद यादव ने हमारे दामाद मुकेश कुमार यादव को फ़ोन किया कि हम मिलने के लिए आ रहे हैं शाम में। तो उन्होंने कहा, आज नहीं आइए, कल आइएगा। कई एक बार फ़ोन किया, लेकिन सभी बार में यही जवाब देते रहे कि कल आइएगा। हम लोगों को एक इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस को साढ़े आठ बजे में हमारे दामाद जो है मुकेश कुमार यादव, पिता मनोहर यादव, ग्राम बोहरबा, थाना कुशेश्वर स्थान के निवासी ने सूचना दिया कि आपकी बेटी मर गई है।
गांव
हम लोग यहाँ से सब परिवार एवं ग्रामीण लोग वहाँ पहुँचे। हम लोगों को पहुँचने से पहले थाना प्रभारी का पूरा स्टाफ वहाँ पहुँचा हुआ था। हम लोग देखे तो हमारी बचिया बेबी देवी को गले पर खून का निशान, ठेहुनी दोनों हाथ का दोनों घुट्ठी फूला हुआ था और ठेहुना भी फूला हुआ था। हम लोग अधैर्य हो गए। वहाँ गांव का काफ़ी हम लोग पर दबाव था। हम लोग वहाँ से किसी तरह भयभीत हो कर के वहाँ से पुलिस लेकिन नहीं माना, उन्होंने पोस्टमार्टम में भेजा और पोस्टमार्टम का रिपोर्ट हमको आज तक नहीं मिला है। उसमें उनके परिवार का लोग पहले से,
सब परिवार शामिल।
हाँ सब परिवार जो है सो इससे पहले उसका हिंदू रीति रिवाज के तहत उनके पाँच लाख रुपया, चार भरी सोना, एक अपाची गाड़ी गिफ्ट।
अच्छा, एक बात बताइए, आपका दामाद इससे पहले आपको कभी फोन किया कि हमको पैसा की जरूरत है या पैसा हमको दीजिए?
हाँ बराबर माने वो कह रहा था,
कैसे प्यार से कहता था या धमकी देता था?
धमकी दे करके एक बार जो है पहला संतान हुआ तो उसको आठ महीना पर मार पीट करके डाइवर्सन करवा दिया और वो प्राइवेट डॉक्टर से इलाज करवाया, जिसमें हमने तीन हज़ार रुपया उसको इलाज में हम हाँ उनके पूरे परिवार से जो इनको संतान हो जाएगा तो रुपया देने में इनकार करेगा।
एबॉर्शन करवाया। इक्कीस तारीख को आपकी बेटी को जहर खिला दिया और टॉर्चर किया।
हाँ।
ये बिलखता बाप आपको दिखाई दे रहा होगा। ये बाप, जो बाप पाई पाई जोड़ कर यही सोचता है कि हमारी बेटी एक अच्छे घर में जाए, लेकिन दामाद इतना निकम्मा, इतना हरामी निकल जाता है जो जहर देकर मार देता है। पहले इनकी बेटी को टॉर्चर किया गया, गर्दन को दाबा गया, घुटना तोड़ा गया, मारा पीटा गया, उसके बाद जहर खिला दिया गया। उनकी माँ है, उनसे हम बात करेंगे, हालांकि बात करेंगी वो। और ये बच्चा को आप देख लीजिए, ये मासूम बच्चा माँ को जरूर खोजता होगा, हर रोज खोजता होगा, माँ को खोजता है। देखिए रोता हुआ बाप आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, माँ को खोज रहा था। देख सकते हैं इस बच्चा, छोटा बच्चा को पता भी नहीं है।
और, और भी बात है इसमें। तब जब पाँच लाख रुपया विवाह में हिंदू रीति रिवाज के तहत चार भरी सोना एक अपाची गाड़ी दिए तो कुछ दिन ठीक रखा। इसके बाद फिर जब मकान ढलाई करने लगा तो तीन लाख रुपये का डिमांड किया। तो हम, हमारी बेटी ने हमको खबर दिया कि हमको कहता है जान मार देंगे, नहीं तो इतना रुपया लाओ, घर ढलाई हो रहा है, जिसमें हम तीन लाख रुपया और एक मोटरसाइकिल पुनः उसको हम दिए। किसी तरह से कर्जा बयान उठा करके ज़मीन बंधक रख करके
तीन लाख रुपया को मोटरसाइकिल दिए, उसके बाद भी पैसा मांग रहा था।
हाँ, हाँ, गाड़ा में लड़का को चकती भी दिए। इसके बाद कुछ दिनों सही रहा। सही रहने के बाद माने घटना से पहले एक महीना पहले हमारी बच्चिया को हम अपने यहाँ लाए, उनका हाथ दोनों तोड़ दिया था, जिसका हम प्राइवेट से इलाज कराए।
पहले भी पीट पाट किया था।
हाँ हाँ, पंद्रह दिन पहले हमारे यहाँ आया था, दोनों हाथ दोनों तोड़ दिया। हम बेटी को कहे कि जी कैसे टूटा, तो वो कहा कि गेहूं का उठाए हैं बोरा, उसमें तो टूट गया है। डर से वह सही बात हमको नहीं बताया, फिर मारेगा इसलिए डर से हमको नहीं बताया। वो कहा हमारा घर प्लास्टर हो रहा है। फिर ले गया हमारी बच्चिया को और वहाँ जा कर के हमारा इक्कीस बीस तारीख को रात में उन्होंने समूचे बदन फूला हुआ हम देखे, मार पीट करके सौंसे जख्मी था और पुलिस उसको पोस्टमार्टम में भेजा।
इक्कीस तारीख को, बीस तारीख को आप सोच सकते हैं जो बाप बेटी की शादी करता है तो बाप का खर्चा कितना होता है, घर बनाना और बेटी की शादी करना। हर वो इंसान के पास बेटी होती है और हर वो इंसान को पता होता है। बेटी की शादी तो हो जाती है, लेकिन चार साल पाँच साल बाद बाप को धमकियां मिलने लगती है कि आप पैसा दे। बाप पैसा भी देता है, गाड़ी भी देता है, उसके बाद भी पाँच लाख रुपया की मांग करता है दामाद। जब बाप सक्षम नहीं रहता है पाँच लाख देने में। गरीब गरीब कहाँ से लाकर देगा पाँच लाख? पाँच लाख यहाँ पर है, बहुत बड़ी रकम होती है पाँच लाख। ये गरीब लाकर कहाँ से देगा पाँच लाख? पाँच लाख नहीं देने की वजह से आज उनकी बेटी को मार दिया। उनकी माँ है, उनसे हम बात करेंगे। सरकार से क्या मांग कीजिएगा?
बाबू साहब और रानिया के जहर खियाए के सजा मांगते हैं।
सरकार से क्या मांग कीजिएगा? देखिए, रोती माँ आपको दिख रही होगी। एक माँ जो दर्द बखूबी जानती है, बेटा हो या बेटी हो, बेटा बेटी का दर्द माँ ही जानती है, क्योंकि नौ महीना कोख में रख कर बच्चे को पैदा करती है। पैदा करने में कितना कष्ट होता है वो सब माँ जानती है। देखिए, छोटा बच्चा है, इसको पता ही नहीं कि हमारी माँ है नहीं, कहाँ गई, कौन ले गया हमारी माँ को। लेकिन आज माँ इसकी दुनिया में नहीं, ये बच्चा अनाथ हो चुका है, ये दोनों बच्चा अनाथ हो चुका है। इनका बाप बेरहम बाप उसकी माँ को मार दिया। पंद्रह दिन पहले हाथ तोड़ता है, उसके बाद पंद्रह दिन बाद बीस तारीख को उसको जहर खिलाकर मार देता है। यही दोनों छोटा बच्चा है।
इसका नाम लक्ष्मी कुमारी।
मम्मी मम्मी छो, मम्मी के तो गेलो?
पप्पा
पप्पा मार देलको। तू देख देख, तू रही ओते मारलको जो पप्पा। केना मारलको?
हाँ
हाथ देखै छियै उल्टा बान्हि केना मारलको? बान्हि देलको। सोच सकते हैं ये छोटा बच्चा है, इसके सामने इसकी माँ का हाथ पांव बांध दिया जाता है, पीटा जाता है, गर्दन को दाबा जाता है, घुटना तोड़ा जाता है, उसके बाद इसकी माँ को जहर खिला दिया जाता है। हालांकि इनके पापा वहाँ जाते हैं तो पता चलता है कि इनकी बेटी अब इस दुनिया में नहीं रही। आप कौन हुए उनके?
भाई हुए हैं।
सरकार से क्या मांग कीजिएगा? नई सरकार आई है,
सरकार से हम इंसाफ मांगेंगे।
क्या सरकार से मांग कीजिएगा? आपकी बहन अब इस दुनिया में रही नहीं, दो छोटा छोटा बच्चा है, इसके भविष्य के लिए, इसके आगे की पढ़ाई के लिए सरकार से क्या मांग कीजिएगा?
नहीं, हम इंसाफ मांगेंगे सरकार से,
क्या सजा मिले आपके जो उन्होंने मारा है?
उसका आजीवन कारावास हो।
और बच्चे की देखरेख फिर कौन करेगा? आप लोग कीजिएगा।
अभी तो हम ही लोग देखभाल कर रहे हैं। एक ही तो बहन थी मेरी।
एक ही बहन थी।
हाँ, एक ही बहन थी जो आज इस दुनिया में नहीं रहा।
सोच सकते हैं एक ही बहन थी, अब इनके पास बहन भी नहीं है जो इनको रक्षाबंधन में राखी बांधेगी। जी हाँ, एक बहन थी और एक बहन के साथ भाई का प्यार कितना रहता है वो सब जानता है। रक्षाबंधन होता है तो दस दिन पहले भाई लेकर आ जाता है बहन को कि रक्षाबंधन में हमें राखी बांधेगी, लेकिन आज इनकी बहन राखी बांधने के लिए इस दुनिया में नहीं है। जी हाँ, ये बिहार की घटना है, समस्तीपुर की घटना है, जो सिंघिया थाना के अंतर्गत आता है Sonma गांव। इनकी बहन का शादी कुशेश्वर स्थान हुआ था, दो हज़ार पंद्रह में हुआ था।
हाँ, 2015 में हुआ था।
के बुझलिए।
आँय बच्चाके व्यवस्था लगबैके छै हम माय बाप कते दिन पालन करबै बच्चाके आँय।
देख सकते हैं गरीब परिवार इतना ही रिक्वेस्ट कर रहा है आप लोगों से, ये दो बच्चा, मासूम बच्चा जो समझ ही नहीं है इन दोनों को कि हम क्या करें क्या नहीं करें। आज एक नानी है जो इनको रखे हुए है घर में, नानी रखे हुई है घर में। तो इस बच्चे के लिए सरकार सोचे और उस जो भी अपराधी है, इसका पापा अपराधी है, उनको जल्द से जल्द, इनको जल्द से जल्द जेल भेजा जाए। उसका घर भी शामिल है क्या इसमें?
हाँ, उनका जो है सो मनोहर यादव उसका पिता, पूरा हाँ, उनका माँ मीरा देवी, राजेश यादव और फूलो देवी और मुकेश यादव सभी मिल करके पैसा वसूलने का दावा रखा था और रख देते गए।
यानी पूरा घर ही सम्मिलित है।
लास्ट में पाँच लाख रुपया नहीं दिए तो उनको हत्या कर दी गई।